नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। सपने वो नहीं होते जो सो के देखे जाते हैं, सपने वो होते हैं जो सोने नहीं देते। हर स्टूडेंट का सपना है कि वो ऐसे अच्छे इतने अच्छे मार्क्स बनाए कि उसका अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाए, जॉब के लिए जाए तो उसे बेहतर जॉब मिल जाए। NCERT का न्यू सिलेबस होगा 2023-24 का, political science twelfth class का अपना चैप्टर होने वाला है, स्वतंत्र भारत की राजनीति वाली पाठ्य पुस्तक से कांग्रेस प्रणाली, चुनौती और पुनर्स्थापना। प्यारे विद्यार्थियों, इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे तो उसको सरल और सहज कर लेंगे। फिर वाट यानी कांग्रेस प्रणाली है क्या, वाई कांग्रेस प्रणाली को चुनौतियां हुई कैसे, उत्पन्न कैसे हुई और इसकी पुनर्स्थापना कैसे होती है। तो वाट और वाई जब आपको समझ में आ गई तो ये एक प्रकार के आपकी सफलता की चाबी आपके हाथ में आ जाती है। सबसे पहले हम देखेंगे कांग्रेस के सामने चुनौतियां कौन सी थी, कांग्रेस प्रणाली किसे कहा गया है। सबसे इसको थोड़ा सा हमें पहले चैप्टर से दूसरे और दूसरे से तीसरा से अपने NCERT की खूबसूरती है कि ये कनेक्ट हैं, को कोऑर्डिनेट हैं, को रिलेशन रखते हैं। तो सबसे पहले हम समझे कि उन्नीस सौ बावन में पहले आम चुनाव हुए थे और उन्नीस सौ सड़सठ तक केंद्र और राज्य दोनों जगह कांग्रेस ही अपनी सरकार बना रही थी, पक्ष और विपक्ष दोनों की भूमिका निभा रही थी। अब कांग्रेस के सामने चुनौती खड़ी हो जाती है राजनीतिक उत्तराधिकार की, यानी प्रधानमंत्री पद की। उन्नीस सौ चौंसठ में नेहरू जी की मृत्यु हो गई और उनके राजनीति के उत्तराधिकारी को लेकर बहस तेज हो जाती है कि अब पीएम कौन होगा, नेहरू जी के जाने के बाद अब कौन होगा उनका उत्तराधिकारी, ये सबसे बड़ा प्रश्न था। और अब आशंका होने लगी थी कि अब देश टूट जाएगा, बिखर जाएगा और सैनिक शासन यानी सेना का शासन आ जाएगा, क्योंकि हमसे अलग हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान, और वहाँ पे कभी सैनिक शासन तो कभी लोकतंत्र रहा है। तो यह आशंका और भी तेज हो गई कि अब नेहरू जी के बाद देश संभल नहीं पाएगा और देश टूट जाएगा, बिखर जाएगा, सेना का शासन स्थापित हो जाएगा। दूसरा अपना प्रश्न उठता है कि 1960 का दशक खतरनाक दशक क्यों कहलाता है, प्रश्न बनेगा अपना ये। तो ऐसी कौन सी घटनाएं घटी इस दशक में, दशक मतलब 1960 से लेकर 1970 तक, 10 साल के पीरियड को कहते हैं दशक।
तो इस दौरान गरीबी, बेरोजगारी, सांप्रदायिकता में दो युद्ध भारत ने देख लिए। उन्नीस सौ बासठ में पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण कर दिया और उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान सॉरी उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया और उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान ने। खाद्यान्न संकट भारत के सामने बहुत बड़ा संकट था। दो दिग्गज प्रधानमंत्रियों की मौत इस दौर में हो चुकी थी, नेहरू और पंडित पंडित नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री। नेहरू जी के उत्तराधिकार को बड़ी आसानी से चुन लिया गया उत्तराधिकारी को, यानी शास्त्री जी को प्रधान, नए प्रधानमंत्री के रूप में चुन लिया जाता है और उसमें कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष होते हैं के कामराज। और ये अपने पार्टी के सांसदों और नेताओं से सलाह मशवरा करते हैं, बैठक बुलाते हैं और वहाँ शास्त्री जी को प्रधानमंत्री बनाने पर सहमति बन जाती है। शास्त्री जी मंत्रिमंडल में उस समय मंत्री रह चुके थे और नैतिक ज़िम्मेदारी लेते हुए बड़े ईमानदार प्रधानमंत्री थे, कर्तव्यनिष्ठ थे। तो एक बार रेल दुर्घटना की नैतिक ज़िम्मेदारी लेते हुए रेल मंत्री के पद से इस्तीफा दे चुके थे। तो शास्त्री जी के समय प्रमुख चुनौतियाँ देश के सामने कौन सी थी? खाद्यान्न संकट था, पाकिस्तान से युद्ध लड़ने की चुनौती थी। शास्त्री जी उन्नीस से छियासठ तक दो साल देश के प्रधानमंत्री रहे और इस दौरान ताशकंद समझौता भी होता है, जहाँ शास्त्री जी की हृदय गति रुकने से मृत्यु हो जाती है। भारत चीन युद्ध के कारण पैदा हुई आर्थिक कठिनाइयाँ भी अब देश को परेशान कर रही थी और जैसे तैसे उभरने की कोशिश ही कर रहा था भारत, तो मानसून भी साथ नहीं दे रहा था। मानसून असफलता, मानसून की असफलता थी, जो सूखे की स्थिति थी वो बनी हुई थी। खाद्यान्न संकट और भी गहराता जा रहा था। उसी दौर में लाल बहादुर शास्त्री ने साहस का परिचय दिया और जय जवान जय किसान का नारा दिया। जय जवान यानी सीमा पे जवान लड़ रहा था तो खेत में किसान लड़ रहा था। तो इनका साहस बनाए रखने के लिए, इनका हौसला बनाए रखने के लिए, इनकी हिम्मत टूटे नहीं, क्योंकि बार बार अकाल पड़ रहा था, मानसून की असफलता थी तो किसान निराश हो रहा था। जवान के पास उस समय भारत आज़ाद हुआ ही था, विकट परिस्थितियों में हुआ था, तो जवानों के पास आधुनिक हथियार नहीं थे, तो जवान सीमा पे संघर्ष कर रहा था और किसान खेत में संघर्ष कर रहा था। तो इनका, इनकी हौसला अफजाई करने के लिए लाल बहादुर शास्त्री ने नारा दिया जय जवान और जय किसान का। 10 जनवरी 1966 को अचानक ताशकंद में इनका देहांत हो जाता है। 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति मोहम्मद अयूब खान के साथ एक समझौता होता है उसका नाम है ताशकंद समझौता। कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाए जाते हैं किसको? मोरारजी देसाई को। जब किसी प्रधानमंत्री की अचानक मृत्यु हो जाती है तो उनके कार्यकाल कार्यकाल के दौरान जब मृत्यु हो जाती है तो उस पद को रिक्त नहीं छोड़ा जाता और नए प्रधानमंत्री की जब तक नियुक्ति नहीं हो जाती तब तक काम चलाने के लिए देश की का जो सिस्टम है वो रुके नहीं, चलता रहे तो उसके लिए कार्यवाहक प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है और भारत के पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने गुलजारी लाल नंदा। नेहरू जी के बाद भी और शास्त्री जी के बाद भी कार्यवाहक प्रधानमंत्री दो बार बनते हैं गुलजारी लाल नंदा। कितनी बार बनते हैं? दो बार। शास्त्री जी के बाद इंदिरा गांधी को फिर से, शास्त्री जी के बाद फिर से उत्तराधिकार का संकट आ जाता है कांग्रेस के सामने और अब प्रधानमंत्री किसे बनाया जाए तो शास्त्री जी के बाद इंदिरा गांधी को प्रधानमंत्री बनाया जाता है। लेकिन यह इतना आसानी से नहीं हुआ था क्योंकि इस बार मोरारजी देसाई और इंदिरा गांधी के बीच कड़ा मुकाबला था। ये आगे आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे कि इंदिरा गांधी का किससे मुकाबला था? मोरारजी देसाई से। मोरारजी देसाई अनुभवी भी थे और मुंबई के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे। पार्टी के नेताओं ने इंदिरा जी को समर्थन देने का मन बना लिया था। इंदिरा गांधी ने मोरारजी देसाई को मतदान में हरा दिया था, गुप्त मतदान हुआ जिसमें हरा दिया। पार्टी के बड़े नेताओं ने इंदिरा गांधी को ये सोचकर समर्थन दिया था। अब इसको नोट करें आप, क्या सोचकर समर्थन दिया था कि इंदिरा गांधी जी की सलाह के अनुसार काम करेगी, यानी जो बड़े नेता थे उनके अनुसार ही काम करेगी, क्योंकि इंदिरा गांधी के पास अनुभव नहीं है। चौथे आम चुनाव हुए और देश में बड़ा बदलाव आया। चौथा आम चुनाव उन्नीस सौ सड़सठ में कौन कौन से बदलाव हुए? क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ तक केंद्र में और राज्यों में कांग्रेस ही सत्ता में थी, पक्ष में भी और विपक्ष में भी। अब उन्नीस सौ सड़सठ में चुनौती आ जाती है। ये जो चुनाव है चौथा आम चुनाव, इसमें बड़े बदलाव आते हैं। इसे राजनीतिक भूकंप की भी संज्ञा दी गई है। दो प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हो चुकी थी, नए प्रधानमंत्री का कम अनुभवी होना इंदिरा गांधी का। इसी समय देश में गंभीर आर्थिक संकट भी था, मानसून की असफलता भी थी। पॉइंट को बड़ा सिलेक्ट करके आपके लिए तैयार किया गया है। सूखा जो जो खेती की पैदावार में गिरावट आ रही थी, बार बार सूखा पड़ रहा था, मानसून ऐसा की जो असफलता थी उसकी वजह से पैदावार भी घट रही थी, खाद्यान्न संकट था, विदेशी मुद्रा की भी कमी आई, सैन्य खर्चों में भी बढ़ोतरी करनी पड़ी क्योंकि पड़ोसी देश बार बार भारत पर आक्रमण कर रहे थे, कभी चीन तो कभी पाकिस्तान। इंदिरा गांधी की सरकार के शुरुआती फैसलों में रुपए का अवमूल्यन करना पड़ा कि रुपए का अवमूल्यन करने के लिए अमेरिका ने दबाव डाला कि आपको खाद्यान्न तभी दिया जाएगा जब आप हमें डॉलर में पेमेंट करेंगे। तो उसके लिए भारत की मुद्रा रुपए का अवमूल्यन करना पड़ा। घटा, अवमूल्यन का मतलब होता है उसकी वैल्यू को घटाना। तो पहले पाँच रुपए थी, फिर इसका सात रुपए की गई। महंगाई बढ़ी, खाद्यान्न की कमी आई, बेरोजगारी बढ़ी, देश में बंद और हड़तालें हुई। साम्यवादी और समाजवादी पार्टी ने समानता के लिए संघर्ष छेड़ दिया। कौन कौन सी पार्टी? साम्यवादी, सीपीआई और समाजवादी पार्टियों ने समानता के नाम पे संघर्ष छेड़ दिया। और कम्युनिस्ट पार्टी जो कि सशस्त्र कृषक विद्रोह का कारण बनी और नक्सलवाद की शुरुआत इसी दौर में हुई थी, जो आज भी कई राज्यों को और कई जिलों को ये प्रभावित कर रहा है नक्सलवाद। छत्तीसगढ़ और इसके आसपास का जो भी एरिया है। गैर कांग्रेसवाद क्या था और इसका नारा किसने दिया? तो गैर कांग्रेसवाद देश में बिगड़ते हुए माहौल को देखकर विपक्षी पार्टियां दे रही थी। इन दलों को लगा कि इंदिरा गांधी को अनुभव नहीं है, यानी अनुभवहीनता है, और कांग्रेस के अंदरूनी उठापटक, यानी कांग्रेस के अंदर भी तनाव चल रहा था, पार्टी में ही तनाव चल रहा था, तो कांग्रेस को सत्ता से हटाने का एक अवसर हाथ लग सकता है। इसी उम्मीद से राम मनोहर लोहिया ने गैर कांग्रेसवाद का नारा दिया। किसने दिया ये फिर आप प्रश्न बनेंगे, राम मनोहर लोहिया में। इसका जो नेक्स्ट अपना वीडियो होगा वो Top MCQ और जो प्रश्न है परीक्षा उपयोगी वो ही लेकर आएंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का शासन अलोकतांत्रिक है और गरीबों के खिलाफ। क्या आप आरोप लगाए जा रहे थे? अलोकतांत्रिक यानी लोकतंत्र के अनुसार शासन नहीं है और गरीबों के खिलाफ है, इसलिए गैर कांग्रेसी दलों को एक साथ आना चाहिए ताकि लोकतंत्र को वापस लाया जा सके। ये कौन कह रहा था? विपक्षी पार्टियां। चौथा आम चुनाव उन्नीस सौ सड़सठ के क्या रिजल्ट आए? तो फरवरी उन्नीस सौ सड़सठ में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव हुए, क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ तक लोकसभा और विधानसभा दोनों के चुनाव साथ हो रहे थे। उन्नीस सौ सड़सठ में आठ नौ ऐसी विधानसभा हुई जहां पे कांग्रेस पूर्ण बहुमत से नहीं आ सकी, तो फिर ये आंकड़ा गड़बड़ाने लगा और फिर लोकसभा और विधानसभा के चुनाव आगे पीछे होने शुरू हो गए। कांग्रेस को राष्ट्रीय और प्रांतीय स्तर यानी राज्यों के स्तर पर गहरा धक्का लगा। इसी चुनाव को कई राजनीतिक विश्लेषकों ने क्या नाम दिया है? राजनीतिक भूकंप की संज्ञा। यह आप अंडरलाइन करें और याद भी करें। जैसे तैसे लोकसभा में बहुमत तो मिल गया केंद्र में, लेकिन सीटें और मत दोनों ही कम हो गई। सीट भी कम हो गई कांग्रेस की और मत भी कम हो गए। इतने कम वोट कांग्रेस को इससे पहले कभी नहीं मिले थे, तो इसे राजनीतिक भूकंप की संज्ञा दी गई है। तो आपसे पूछा जाएगा कि उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव या चौथे आम चुनाव को राजनीतिक भूकंप की संज्ञा क्यों दी गई? क्योंकि पहली बार कांग्रेस को मत भी घटे, कांग्रेस के मत भी घटे और कांग्रेस की सीटें भी घट गई थी। नौ ऐसे राज्य थे जहां पूर्ण बहुमत से सरकार नहीं बना पाई। कौन? कांग्रेस।
कई दिग्गज नेता हार गए थे। तमिलनाडु के का, के कामराज, महाराष्ट्र के एस पाटिल, बंगाल में अतुल्य घोष, बिहार के के सहाय और कांग्रेस विधानसभा चुनाव में सात प्लस दो राज्य, यानी सात तो ऐसे राज्य थे जहां बहुमत ही नहीं मिला, दो ऐसे रहे जो दल बदल के कारण, दल बदल का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करवाया हुआ है, वो वीडियो देख लें आप, दल बदल होता क्या है, इसका असर क्या पड़ता है, क्या सरकार इससे इफेक्ट हो, सरकार कैसे प्रभावित होती है। चौथे आम चुनाव में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, मद्रास, तमिलनाडु, उड़ीसा और केरल में बहुमत नहीं मिला था कांग्रेस को। मद्रास, तमिलनाडु में क्षेत्रीय पार्टी द्रविड़ मुनेत्र कड़गम की जीत हो गई थी, डीएमके जिसको बोलते हैं, और डीएमके हिंदू विरोधी आंदोलन में सक्रिय थी, हिंदी विरोधी, हिंदी भाषा के विरोध में आंदोलन कर रही थी। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बनी, भारत के पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा बने। अब उन्नीस सौ सड़सठ में एक और जुमला सामने आया, आया लाल गया लाल का, क्योंकि हरियाणा के एक विधायक थे, वो एक पखवाड़े में ही तीन पार्टियां उन्होंने इस प्रकार से चेंज कर ली थी, तो ये आया राम गया राम के नाम से मशहूर हो गए। 1960 के दशक में इंदिरा गांधी ने दो चुनौतियों का सामना किया। एक तो सिंडिकेट, सिंडिकेट क्या था, कांग्रेस पार्टी के ही अंदर प्रभावशाली नेताओं का ग्रुप था, उससे चुनौती हो रही थी। दूसरी उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में सीटें भी हार, कई सीटें कम हो गई थी, मत भी कम हो गए थे, तो इंदिरा गांधी ने सरकार की नीति को वामपंथी रूप देने का प्रयास किया। कौन सा रूप? वामपंथी यानी समाजवादी रूप। वामपंथी जिसे कहें कि गरीब पिछड़े लोगों की नीतियां बनाना, सरकार ने अपनी प्राथमिकता में शामिल कर लिया। प्री पीवीआर से क्या है? तो पहले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि पाँच सौ बासठ, पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी, जिनमें से पाँच सौ बासठ के करीब आसानी से शामिल हो गई थी। तीन चार ऐसी रियासतें थी जो अभी भी भारत संघ में शामिल नहीं होना चाहती थी। इन पाँच सौ पैंसठ रियासतों को एक करने के लिए उस समय जो राजा थे उनको आश्वासन दिया गया था कि आपको विशेष भत्ते दिए जाएंगे और इसको नाम दिया गया था प्रीप्यूअर्स। अब इन राजाओं से ये जो भत्ते वो निजी संपदा थी, जो विशेषाधिकार इनको मिल रहा था, इसको प्रीप्यूअर्स कहा गया। उन्नीस सौ इकहत्तर में फिर इसके लिए एक कानून बनाया गया जिसके द्वारा प्रीप्यूअर्स को हटाया गया। गठबंधन उन्नीस सौ सड़सठ के विधानसभा चुनाव में किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला, इसके कारण क्या करना पड़ा? गठबंधन। और गठबंधन की घटना यहाँ से परिघटना है वो सामने आती है देश के सामने। अनेक पार्टियों ने मिलकर संयुक्त विधायक दल बनाए, गैर कांग्रेसी पार्टियों से भी समर्थन लिया। गठबंधन में अलग अलग विचारधाराओं के लोग शामिल हुए, जैसे एसएसपी प्लस पीएसपी, दक्षिणपंथी, वामपंथी, जनसंघ, ये सब।
उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में दल बदल की घटना भी सामने आई, जिसको हमने देखा था आया राम गया राम के रूप में। दल बदल का मतलब क्या होता है? जब कोई नेता किसी खास दल के खास दल के चुनाव चिन्ह से जीत के आए, जैसे कोई कांग्रेस के चुनाव चिन्ह से जीत के आ जाता है, फिर वो जैसे बीजेपी में चला जाए, किसी भी लालच वंश, पद या पैसा जो भी लालच हो, तो उसे कहते हैं दल बदल। कांग्रेस में विभाजन, पहली बार विभाजन हुआ तो उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में कांग्रेस केंद्र में तो सरकार बनाने में कामयाब हो गई थी, लेकिन राज्यों में सत, कई आठ नौ राज्य ऐसे हुए जहाँ पे सत्ता कांग्रेस को नहीं मिली। इंदिरा बनाम सिंडिकेट क्या था, वाद क्या था ये? तो इंदिरा गांधी और सिंडिकेट के बीच जो तनाव का माहौल था उसे कहते हैं इंदिरा बनाम सिंडिकेट। तो इंदिरा गांधी के सामने असली चुनौती है थी वो उनके पार्टी के भीतर ही जो वरिष्ठ नेता थे, सीनियर नेता थे, प्रभावशाली नेता थे, उन्हीं से मिल रही थी। तो सिंडिकेट कांग्रेस के भीतर ही ताकतवर और प्रभावशाली नेताओं का समूह था। सिंडिकेट ने इंदिरा गांधी को प्रधानमंत्री बनने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सिंडिकेट को उम्मीद थी कि इंदिरा गांधी उनकी सलाह पे ही काम करेगी, क्योंकि इंदिरा गांधी को अनुभव नहीं है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इंदिरा गांधी को सरकार और पार्टी के अंदर अपना खुद का मुकाम बनाना था। अपने सलाहकारों और विश्वस्त के समूह में पार्टी से बाहर के लोगों को रखा। दस सूत्री कार्यक्रम लागू किए देश के लिए। बैंकों का सामाजिक नियंत्रण किया गया, राष्ट्रीयकरण, चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था उस समय उन्नीस सौ उनहत्तर में। बीमा का राष्ट्रीयकरण, शहरी संपदा, आय का परिसीमन, कई सामाजिक न्यायिक कार्य, समाज में समानता और कमजोर से कमजोर व्यक्ति तक उसका फायदा मिले, इसके लिए प्रयास किए गए। खाद्यान्न का सरकारी वितरण किया गया, भूमि सुधार किया गया, गरीबों को भूखंड देना। राष्ट्रपति का चुनाव भी उस समय बड़ा तनाव का चुनाव रहा और इसके कारण भी कांग्रेस पार्टी में विभाजन हुआ। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रपति चुनाव के समय इंदिरा गांधी और सिंडिकेट के बीच गुटबाजी खुलकर सामने आई। तत्कालीन राष्ट्रपति जाकिर हुसैन की मृत्यु हो जाती है और राष्ट्रपति के चुनाव करवाने जरूरी हो जाते हैं, क्योंकि छह माह के अंदर राष्ट्रपति के चुनाव होने जरूरी होते हैं। कितने माह में? छह माह के भीतर। तो अब जाकिर हुसैन जो कि राष्ट्रपति थे तत्कालीन, उनकी मृत्यु हो जाती है। तो सिंडिकेट ने लोकसभा के अध्यक्ष संजीव रेड्डी को राष्ट्रपति का उम्मीदवार खड़ा किया, यानी आधिकारिक उम्मीदवार बोलते हैं, सरकार की तरफ से जो खड़ा होता है। इंदिरा गांधी ने एन संजीव रेड्डी और इंदिरा गांधी के बीच पहले से ही अनबन थी, तो इंदिरा गांधी ने अपनी तरफ से किसको खड़ा कर दिया? वीवी गिरी को। अब दोनों तरफ से अपनी ताकत आजमाने का प्रयास हो रहा था। एस निजलिंगप्पा कांग्रेस के अध्यक्ष थे उस समय, उन्होंने संजीव रेड्डी को वोट देने का की अपील की और इंदिरा गांधी ने अंतरात्मा की आवाज़ पर, किसकी आवाज़ पे? अंतरात्मा की आवाज़ पे किसको वोट देने की बात कही?
वीवी गिरी को। और अंततः वीवी गिरी विजय हो जाते हैं, संजीव रेड्डी हार जाते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष ने इंदिरा गांधी को अपनी पार्टी से निकाल दिया। अब देश की प्रधानमंत्री को ही पार्टी से निकाल दिया जाता है और कांग्रेस में पहली स्वतंत्रता के बाद पहला विभाजन होता है उन्नीस सौ उनहत्तर में, जिसमें राष्ट्रपति चुनाव सबसे बड़ा कारण होता है। कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर में विभाजित हो जाती है। कांग्रेस ओ पुरानी कांग्रेस और कांग्रेस आर नई कांग्रेस। इंदिरा गांधी ने कहा उनकी कांग्रेस ही असली कांग्रेस और इस टूट को विचारधारा की लड़ाई कहा। इंदिरा गांधी ने अपनी पार्टी को गरीब लोगों की हिमायती बताया। इंदिरा गांधी ने चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, प्री पीवीआर्स की समाप्ति की उन्नीस सौ इकहत्तर में कानून लाकर। प्री पीवीआर्स आप पहले हम बात कर चुके कि राजा महाराजाओं के जो विशेषाधिकार स्वतंत्रता के समय दिए गए थे, भारत एकीकरण के समय पहले चैप्टर में हमने पढ़ा था, तो उसको हटाया गया उन्नीस सौ इकहत्तर में कानून बनाकर। मोरारजी देसाई ने इसका विरोध किया और सरकार से किनारा कर लिया। मोरारजी देसाई नहीं चाहते थे कि प्री पीवीआर्स की समाप्ति हो। उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में कांग्रेस की पुनः वापसी कैसे होती है? तो कांग्रेस में टूट से इंदिरा गांधी की सरकार अल्पमत में आ जाती है। डीएम के जो कि दक्षिण भारत की पार्टी है, सीपीआई साम्यवादी पार्टी ने समर्थन जारी रखा और इसी दौरान सरकार ने समाजवादी रंग भी देखने को मिला। कांग्रेस पार्टी अब समाजवादी होती जा रही थी। इंदिरा गांधी ने भूमि सुधार के कानूनों में क्रियान्वयन के लिए जबरदस्त अभियान चलाया। दो परिसीमन कानून बनाए। 1970 के दिसंबर में लोकसभा भंग करने की सिफारिश की। ये भी एक साहसिक कदम था। लोकसभा के लिए पांचवें आम चुनाव हुए उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ इकहत्तर में चुनावी मुकाबला था वो पूरी तरह से कांग्रेस आर के विपरीत जान पड़ी, क्योंकि कांग्रेस जर्जर हो चुकी थी। ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस आर है वो अब खत्म हो जाएगी, जो कि इंदिरा कांग्रेस थी। लेकिन कांग्रेस पार्टी की जो असली ताकत थी वो के नियंत्रण में थी, तो ऐसा लग रहा था कि अब कांग्रेस आर है वो ख़त्म हो जाएगी। एक ग्रांड अलायंस भी बनाया जा रहा था। सभी बड़ी गैर साम्यवादी पार्टियाँ, गैर कांग्रेस पार्टियां थी, वो एकजुट होकर ग्रैंड अलायंस बना रही थी। तो ग्रैंड अलायंस क्या है? तो जो भी गैर कांग्रेसी, कांग्रेस के अलावा जो भी पार्टी थी और साम्यवादी पार्टियों के अलावा जो भी पार्टियां थी, वो एक होकर अपना ग्रुप बना रही थी, उसको नाम दिया गया ग्रैंड अलायंस। इंदिरा गांधी के लिए स्थिति और भी कठिन हो गई थी। पहले आम चुनाव, पांचवें जो आम चुनाव हैं उसमें ग्रैंड अलायंस के हारने का मुख्य कारण क्या था? तो नई कांग्रेस के पास एक मुद्दा था जो कांग्रेस ओ के पास नहीं था। कांग्रेस आर जीत जाती है, यानी बड़े बहुमत से कांग्रेस आर आती है। इंदिरा की जो कांग्रेस थी उसका कारण क्या था? तो कांग्रेस के पास एक मुद्दा था जो कि कांग्रेस ओ यानी पुरानी कांग्रेस के पास नहीं था। इंदिरा जहां भी देश भर में जाती हमेशा यही कहती कि विपक्षी गठबंधन के पास बस एक ही मुद्दा है, इंदिरा हटाओ। और इंदिरा गांधी नारा दे रही थी, गरीबी हटाओ। इसके अलावा इंदिरा गांधी ने सार्वजनिक क्षेत्र में समृद्धि, भूस्वामित्व और शहरी संपदा का परिसीमन, आय और रोजगार के अवसर पैदा करना, प्रीप्यूअर्स की समाप्ति जैसे महत्वपूर्ण कदमों की बात हो रही थी। इंदिरा गांधी ने वंचित तबकों, खासकर भूमिहीन किसानों, दलित आदिवासियों और अल्पसंख्यकों के हित में बात हो रही थी। महिला और बेरोजगार नौजवानों के लिए अपना समर्थन तैयार करने का भी प्रयास किया जा रहा था। इकहत्तर के चुनाव का परिणाम क्या निकला? तो कांग्रेस आर और सीपीआई गठबंधन की कितनी सीटें मिली जितने की पिछले आम चुनाव में भी नहीं मिली थी, तो इनको बड़े स्तर पे बहुमत मिला। एक कांग्रेस आर को तीन सौ बावन सीटें मिली, सीपीआई जो कि इसके साथ मिलकर चुनाव लड़ रही थी तेईस मिली, टोटल तीन सौ पिचहत्तर सीटें मिली। कांग्रेस ओ को मात्र सोलह सीटें मिली और महाजोट जो उसने गठबंधन बनाया था उसको चालीस सीटें मिली। उन्नीस सौ इकहत्तर लोकसभा चुनाव के बाद बांग्लादेश को आज़ाद करवाया गया। भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध छिड़ा और भारत जीता, बांग्लादेश को स्वतंत्र करवाने में सफलता प्राप्त की। इंदिरा गांधी की लोकप्रियता में अब चार चांद लाग लग चुके थे। कांग्रेस के विभाजन के बाद एक प्रभावशाली व्यक्तित्व के रूप में इंदिरा गांधी उभर कर देश के सामने आई, लोकप्रिय नेता के रूप में सामने आई। कांग्रेस ओ के अलग होने के बाद भी, जो कि उम्मीद ही नहीं थी, उम्मीद से ज़्यादा रिजल्ट आया इंदिरा गांधी के पक्ष में और बांग्लादेश को स्वतंत्रता दिलवा दी, प्रीप्यूअर्स जैसे कानून बना दिए। उन्नीस सौ बहत्तर में चुनाव हुए और कांग्रेस आर हो चुनाव में जीत जाती है। इंदिरा को गरीबों और वंचितों के रक्षक के रूप में अब देखा गया। कांग्रेस आर ने अपना अपना जो दबदबा था वो बना लिया। तो प्यारे विद्यार्थियों, अब तक अगर आप इस कंटेंट को समझ रहे हैं तो अब हम समझेंगे कि कांग्रेस प्रणाली की पुनर्स्थापना कैसे हुई। इतनी देर तक हम चुनौती पढ़ रहे थे, अब हम पुनर्स्थापना की बात करेंगे कि जिस प्रकार कांग्रेस उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव के समय बुरे दौर से गुजर रही थी, उसके बाद कांग्रेस टूट भी चुकी थी। इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने कांग्रेस को दोबारा उसी स्थान पर ला दिया जहां वह पहले थी। अब कांग्रेस के व्यक्तित्व व्यक्ति थे, उनकी लोकप्रियता पर निर्भर थी, यानी कांग्रेस इंदिरा ही कांग्रेस और कांग्रेस ही इंदिरा है, ऐसा लगने लगा था। इस पार्टी में कोई अलग गुट भी नहीं था। पार्टी अब गरीबों, अल्पसंख्यकों, महिलाओं, दलित, आदिवासियों पर ज़्यादा निर्भर थी। इंदिरा ने कांग्रेस प्रणाली को पुनर्स्थापित किया, लेकिन इसकी प्रकृति अब बदल चुकी थी। पहले कांग्रेस प्रणाली के भीतर हर तरह के तनाव और संघर्ष को बचा लेने की क्षमता थी। हर पर, हर वर्ग का व्यक्ति इसमें शामिल था, हर जाति धर्म का था, लेकिन कांग्रेस ने ये क्षमता अब नहीं बची थी। कांग्रेस में इंदिरा की पर पकड़ थी वो मजबूत हो चुकी थी, रूप था वो समाजवादी हो चुका था इसका। अब कांग्रेस की प्रकृति भी बदल चुकी थी। प्यारे विद्यार्थियों, ये सिलेक्टेड पर्सन जो आपके परीक्षा के उपयोगी थे, जो महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट था उसमें से सभी फैक्ट और सभी कॉन्सेप्ट आप तक पहुंचाने का मैंने प्रयास किया। मुझे उम्मीद है कि यहाँ से आपके मार्क्स इम्प्रूवमेंट ज़रूर होगा। आप अच्छे मार्क्स के साथ अपनी बोर्ड परीक्षा में मजबूत पकड़ बनाएंगे, अपनी पुनर्स्थापना कर पाएंगे। तो हमने कांग्रेस की चुनौतियां और पुनर्स्थापना को देखा, तो ये महत्वपूर्ण कंटेंट आपको समझ में आ गया होगा। आपको समझ में आ गया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं नेक्स्ट और अगले चैप्टर के साथ। तब तक थैंक्स, ऑल द बेस्ट.